हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम क्लास 10 के जो गणित का पेपर वायरल हुआ है इसका यहाँ पे हम हल देखेंगे, ठीक है। फ्रेंड्स, ये 2024 के जो बोर्ड का एग्ज़ाम होने वाला है उसमें 100 परसेंटेज आपको गारंटी देते हैं कि इसमें से मैक्सिमम सवाल आपके पेपर में आएगा, ठीक है। ये देखिए आपका जो गणित का सेट है ये इसका यहाँ पे हल देखते हैं। यहाँ पे देखिए आपको समय रहता है बोर्ड के एग्ज़ाम में तीन घंटा पंद्रह मिनट का समय मिलेगा। आपका पेपर जो है तो टोटल सत्तर नंबर को होगा। इसके कुछ यहाँ पे निर्देश दिए जाते हैं। इस निर्देश के बारे में आप सभी को कई पेपरों में बता चुके हैं। जितने भी पेपर आप सभी को हल कराए हैं आप जाके प्लेलिस्ट से उन पेपरों को हल देख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे इसके कुछ जो निर्देश है इसके बारे में आप पहले से सभी जान रहे होंगे, ठीक है। यहाँ पे क्या करते हैं कि आपका समय न गंवाते हुए यहाँ पे क्या करते हैं कि आप सभी को सीधे प्रश्न हल कराते हैं। यहाँ पे आपको खंड अ में टोटल कितने नंबर, टोटल बीस बहुविकल्पी प्रश्न होंगे और प्रत्येक प्रश्न एक एक नंबर का होगा। आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे आपका जो पहला नंबर का प्रश्न है कि सात सौ इकतीस बटा के छः सौ पच्चीस के दशमलव प्रसार अंकों की संख्या हो गई, यानी कि इसमें दशमलव प्रसार कितने अंक तक होता है आपको बताना है। इसको देखिए बहुत सिंपल तरीका से आप लगा सकते हैं। देखिए इस प्रकार के जब भी आपको सवाल पूछे तो आपको इसमें क्या करना है कि जो यहाँ पे हर में लिखा होगा पहले इसका क्या कीजिएगा, गुणनखंड कीजिएगा। देखिए छः सौ पच्चीस का आप गुणनखंड करेंगे तो देखिए पाँच से कटेगा एक सौ पच्चीस बार में, फिर पाँच से कटाएंगे पच्चीस, फिर पाँच से कटाएंगे पाँच बार में कटेगा और फिर पाँच से, यानी कि देखिए पाँच गुणे पाँच गुणे पाँच आया है, यानी पाँच पे पाँच गुणे पाँच का मतलब हुआ कि पाँच पे कितने घात हो जाएगा, चार हो जाएगा। जैसे इसका गुणनखंड करेंगे तो पाँच गुणे पाँच गुणे पाँच गुणे पाँच लिखेंगे, यानी पाँच पे चार घात होगा। अब देखिए इसके हर में यानी कि सात सौ इकतीस बटा के छः सौ पच्चीस है, इसे आप कैसे लिख सकते हैं, सात सौ इकतीस बटा के पाँच पे चार घात, ठीक है। अब देखिए जब भी बहुविकल्पी में इस प्रकार का प्रश्न पूछे तो पाँच पे चार घात यहाँ पे जो रहेगा ना, यहाँ पे जो चार घात जो मैक्सिमम घात आएगा वही क्या होगा कि इसमें दशमलव प्रसार करने पर उतने अंक आते हैं। तो देखिए यहाँ पे चार आया है ना, तो यहाँ पे दशमलव प्रसार करेंगे तो कितने अंक होगा, चार अंक होगा। तो इसका सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। जब भी इस प्रकार के प्रश्न पूछे तो आपको क्या करना है कि छः सौ पच्चीस का सात सौ इकतीस में भाग मत दीजिएगा, जैसे आपको समझाए इसी प्रकार से लगाइएगा, आपका सवाल कभी भी गलती नहीं होगा, ठीक है। अब देखिए आपके सामने दूसरा नंबर का सवाल है कि बिंदु x कमा वाई और minus x comma minus y के बीच की दूरी, यानी दो बिंदु दिया है, दो बिंदु के बीच की दूरी का फार्मूला क्या होता है। तो यहाँ पे देखिए आपको बता देते हैं, ये फार्मूला आप सभी को पता होगा कि दो बिंदु दो बिंदु के बीच की दूरी बीच की दूरी बराबर फार्मूला होता है under root x one minus x two का whole square plus y one minus y two का होल स्क्वायर, ये होता है। अब यहाँ पे देखिए जो बिंदु दिया है ये यक्स वन है, चलिए इसको यक्स वन मान लेते हैं, इसको य-, अ, इसको यक्स वन, इसको वाई वन, इसे यक्स टू, इसको वाई टू, इस तरह मान के बस इसमें क्या कीजिएगा कि रख लीजिएगा। चलिए देखिए ये फार्मूला इसी फार्मूला में रखते हैं। देखिए यक्स वन का मान क्या है, यक्स माइनस यक्स टू का मान माइनस, देखिए जब ये माइनस है ना और फार्मूला में माइनस है तो माइनस माइनस क्या कर दे, इसे प्लस कर देगा, यक्स का होल स्क्वायर हो जाएगा प्लस वाई वन की जगह पर क्या है आपका, वाई वन की जगह पर वाई है और माइनस है, देखिए ये माइनस माइनस क्या कर देगा, देखिए यहाँ पे माइनस है ना तो माइनस माइनस इसको प्लस कर देगा तो प्लस वाई का होल स्क्वायर हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पे देखिए यक्स यक्स कितना हो जाएगा, दो एक्स का होल स्क्वायर हो जाएगा और प्लस वाई वाई कितना हो जाएगा, टू वाई हो जाएगा, टू वाई का होल स्क्वायर हो जाएगा। ठीक, देखिए अब दो का स्क्वायर करें, दो दूना के चार एक्स स्क्वायर हो जाएगा प्लस इसका स्क्वायर करें, दो दूना के चार वाई स्क्वायर हो जाएगा। यहाँ से चार कॉमन लेंगे ना तो चार कॉमन हो जाएगा तो कितना हो जाएगा, x square plus y square हो जाएगा। देखिए यहाँ से चार का वर्गमूल निकल सकता है, चार का वर्गमूल कितना होगा, दो ना तो दो बाहर निकल जाएगा और यहाँ पे कितना हो जाएगा, x square plus y square हो जाएगा। ठीक है, तो इसका आंसर क्या होगा, दो under root x square plus y square. चलिए ऑप्शन में देखते हैं, तो देखिए ऑप्शन में देखेंगे तो यहाँ पे दो दिया ना, दो under root x square plus y square, तो इसका सही जवाब क्या होगा, सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए आपका तीसरा नंबर का सवाल कि दी गई संख्याओं में अभाज्य संख्या होगी। यहाँ पे क्या वचन है बताना है आपको, अभाज्य संख्या। देखिए जीरो आपका अभाज्य संख्या नहीं होता तो यह तो ऑप्शन होगा नहीं, एक अभाज्य संख्या के अंतर्गत नहीं आता है, और आठ देखिए अभाज्य संख्या नहीं होता है। आपका जो अभाज्य संख्या होता है दो होता है, तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए अभाज्य संख्या का मतलब होता है कि वे संख्या जो स्वयं से कटता है उसे अभाज्य संख्या कहते हैं। अब अभाज्य संख्या के अंतर्गत देखिए आपका दो हो जाएगा, तीन होगा, पाँच होगा, ठीक है, सात होगा, ग्यारह होगा। इस प्रकार से जो संख्या रहती है जो स्वयं से कटती है और किसी संख्या से नहीं कटता है उसे अभाज्य संख्या कहते हैं। और सबसे छोटी अभाज्य संख्या यदि पूछता है तो सबसे छोटी अभाज्य संख्या आपका दो ही होता है। ठीक है, तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए कि किसी धनात्मक पूर्णांक क्यू के लिए प्रत्येक धनात्मक पूर्णांक का रूप होगा, यानी प्रत्येक धनात्मक पूर्णांक का रूप क्या होगा ये आपको बताना है। देखिए धनात्मक पूर्णांक का मतलब होगा जैसे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, ये सभी जो संख्या लिख रहे हैं वो सभी धनात्मक पूर्णांक हैं। देखिए आप यहाँ पे ध्यान देंगे कि एक के बाद क्या आ रहा है दो, तो एक में एक जोड़ेंगे तो दो हो जाएगा, दो में एक जोड़ेंगे तीन हो जाएगा, तीन में एक जोड़ेंगे चार। यानी कहने का मतलब यह है कि आपको प्रत्येक जो पूर्णांक दिया उसमें एक एक जोड़ते हैं तो अगला पूर्णांक पता हो जाता है। यहाँ पे एक दिया है आपका क्यू दिया है, अब अगला पूर्णांक लेना रहेगा तो आप क्या करेंगे, क्यू है आपका पहले से, इसमें एक जोड़ेंगे तो अगला पूर्णांक आपको मिल जाएगा। यहाँ पे क्यू प्लस वन होगा तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, अगला देखिए, देखिए पांचवा नंबर का जो सवाल है आपको ट्रिक से बताते हैं। वैसे लांग विधि तो आप सभी को पता होगा, लेकिन आपको यहाँ पर ट्रिक से बताते हैं कि यदि आपके बोर्ड के एग्जाम में ये सवाल आ जाए तो आप बोर्ड के एग्जाम में इस प्रकार के सवाल को कैसे लगाएंगे, ठीक है। ध्यान दीजिए, देखिए क्या है, साइन ए प्लस बी बराबर करड़ी में तीन बटा के दो और कास ए माइनस बी बराबर करड़ी में तीन बटा के दो, तो ए और बी का मान यहाँ पे पूछ रहा है और ऑप्शन में इस प्रकार से दो आपका कोड दिया हो तो इस प्रकार के सवाल को लगाना देखिए कितना ज़्यादा सिंपल है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पहले बताइए कि साइन के रूप में कड़ी तीन बटा के दो किसका मान होता है, बस ये चीज़ आपको पता होना चाहिए। तो आप सभी को पता है कि साइन साठ अंश बराबर कितना होता है, कड़ी में तीन बटा के दो होता है, हो गया ना। अब यहाँ पे बताइए कास के रूप में किसका मान कड़ी में तीन बटा के दो होता है, आप सभी को पता होगा कि कास तीस अंश का मान कड़ी में तीन बटा के दो होता है, बस इतना चीज़ आपको पता होना चाहिए। अब देखिए यहाँ ए प्लस बी दिया है, इसका मतलब हुआ कि दो कोणों का योग कितना होना चाहिए, साठ अंश। देखिए दो कोणों का योग यानी पैंतालीस प्लस पचास जोड़ेंगे तब बीस, पैंतालीस प्लस पंद्रह जोड़ेंगे तो कितना होगा, साठ अंश होगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए इसको भी जोड़ेंगे तो साठ अंश होगा, यहाँ पे देखिए इसको जोड़ने पे तो हो नहीं रहा है, तो ये तो ऑप्शन हो नहीं सकता है, और तीस और पैंतालीस जोड़ेंगे तो साठ अंश होगा नहीं, ये ऑप्शन इसी तरह कट गया। अब दो ऑप्शन में कैसे पता करेंगे कि इन दोनों में कौन सा आपका सही होगा, तो देखिए ए प्लस बी यानी पैंतालीस प्लस पंद्रह जोड़ेंगे तो साठ होगा, ये ऑप्शन सही हो रहा है। लेकिन यहाँ से देखिए ए माइनस बी बराबर तीस आना चाहिए, यानी घटाने पर ए में से बी घटाएंगे तो तीस अंश आना चाहिए। तो देखिए पैंतालीस में से पंद्रह घटाएंगे तो कितना हो जाएगा, तीस हो जाएगा, ठीक है, हो जाएगा। लेकिन यहाँ पे देखिए आप पंद्रह में से पैंतालीस घटाएंगे तो कितना हो जाएगा, देखिए पंद्रह में से आपको क्या करना है, पैंतालीस घटाएंगे तो कितना होगा, माइनस तीस अंश होगा, जो कि आपको प्लस में तीस चाहिए, तो ये वाला ऑप्शन आपका कट गया। आपको कौन सा सही जवाब होगा, ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। तो देखिए आप इसको ट्रिक से भी लगा सकते हैं, जैसे समझाएं इसी तरह बोर्ड के एग्जाम में ट्रिक्स लगाइएगा, आप सिंपल तरीका से लगा सकते हैं। अन्यथा आप सभी को लांग विधि जो होता है इसका आप सभी को समझा चुके हैं। अभी तक ये सवाल का हल नहीं देखे तो आप प्लेलिस्ट से जाके इसका हल देख सकते हैं, पूरा लांग विधि आपको समझाएं वहाँ पे, ठीक है। तो ये साठ विधि आपका था कि साठ ट्रिक्स आप कैसे इन सवालों को हल कर सकते हैं। अगला देखिए वन माइनस टेन स्क्वायर तीस अंश अपान वन प्लस टेन स्क्वायर तीस अंश का मान होगा, यहाँ पे इसका मान पूछा है। देखिए इसको कैसे लगाएंगे, बहुत सिंपल तरीका से लगा सकते हैं। पहले इस सवाल को यहाँ पे लिखते हैं, देखिए वन माइनस, अब ये बताइए कि टेन स्क्वायर तीस यानी टेन तीस अंश का मान कितना होता है, बस ये पता होना चाहिए। तो टेन तीस अंश का मान आप सभी को पता है कि एक बटा के रूट तीन होता है और स्क्वायर है तो यहाँ पे स्क्वायर कर लीजिए, ठीक है, अपान वन प्लस टेन तीस अंश का मान अभी बताएं कि एक बटा के रूट तीन स्क्वायर है तो स्क्वायर कर लीजिए, ठीक है। देखिए एक माइनस एक का स्क्वायर करेंगे एक, कड़ी तीन का करेंगे तो तीन हो जाएगा, ठीक है। वन प्लस एक का स्क्वायर एक और कड़ी तीन का स्क्वायर करेंगे तो तीन हो जाएगा। बस इसी को हल कर लीजिए। देखिए अब हल करने का क्या तरीका है, भिन्न का देखिए तीन का एम तीन हो जाएगा और माइनस एक बटा के तीन होगा अपान, देखिए तीन का एम तीन और प्लस एक बटा कितना हो जाएगा, तीन हो जाएगा। भिन्न का जोड़ घटाना तो आप सभी जानते ही होंगे।
तीन में से एक गया दो, दो बटा के तीन अपान तीन एक चार, चार बटा के तीन। अब देखिए जब भिन्न में होता है दो बटा के तीन और चार बटा के तीन तो क्या करते हैं, देखिए दो बटा के तीन गुणा और नीचे वाला भिन्न हमेशा पलट देते हैं, यानी तीन ऊपर चला जाएगा और चार नीचे आ जाएगा। देखिए तीन से तीन कट गया, दो एक दो, दो दूना के चार, तो ऊपर बचा एक और नीचे बचा आपका दो, तो कितना आंसर आया एक बटा के दो। तो चलिए देखते हैं कि एक बटा के दो दिया नहीं दिया है कि नहीं दिया है, तो ऑप्शन में देखिए एक बटा के दो, देखिए बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। तो जैसे समझाएं इसी प्रकार से आप हल कीजिएगा, ठीक है। बहुविकल्पी हल करने का आपको ट्रिक बता रहे हैं, इस ट्रिकों को आप जरूर जानते रहिए। तो सिंपल तरीका से आप सभी सवालों को हल कर सकते हैं। देखिए सातवां नंबर का सवाल, यदि समीकरण यक्स स्क्वायर माइनस चार यक्स प्लस के बराबर जीरो का एक मूल दिया है छः, यहाँ के का मान पूछ रहा है कि के का मान क्या होगा। तो देखिए इस सवाल को आप कैसे लगा सकते हैं, तो ध्यान दीजिए, बहुत सिंपल सा सवाल है, यहाँ ध्यान दीजिए। देखिए यहाँ पे दिया है कि यक्स स्क्वायर माइनस चार एक्स प्लस के बराबर जीरो है। यहाँ एक मूल देने का मतलब ये होता है कि यक्स का मान दिया है ना, जब एक मूल दे देगा कि आ, आपका कितना है छः है, दो है, तीन है, तो ये यक्स का मान दिया रहता है। तो यक्स की जगह पर आपको क्या करना है, बस छः रखना है, यानी छः का स्क्वायर कर लीजिए माइनस चार गुणे यक्स की जगह आप कितना रखेंगे छः रखेंगे और प्लस के बराबर कितना कर लेंगे जीरो कर लेंगे। देखिए छः का स्क्वायर कितना हो जाएगा छत्तीस हो जाएगा और माइनस छः चौको चौबीस और प्लस के बराबर जीरो। अब यहाँ पे क्या करेंगे, छत्तीस में से चौबीस घटा दीजिए, कितना बचेगा बारह और प्लस के बराबर जीरो, तो के बराबर बारह को पचानवे का माइनस बारह हो जाएगा। तो के का मान कितना आया माइनस बारह। देखिए कितना सिंपल तरीका से लगा लिए। तो ऑप्शन में देखिए तो देखिए यहाँ पे ये वाला सही जवाब हो जाएगा इसका, ठीक है, समझ में आ गया होगा आपको। अब देखिए अगला नंबर का जो सवाल है आठवां नंबर का, देखिए इसको ट्रिक से आपको समझाते हैं, एक तो लांग विधि भी बता देंगे, साथ में आपको ट्रिक भी, दोनों विधि बता देते हैं। फ्रेंड्स आप मैथ का जितना भी वीडियो आपको अपलोड करते हैं उन सभी वीडियो को देखा कीजिए, आपको लांग विधि और ट्रिक के माध्यम से बहुविकल्पी प्रश्नों को कम से कम समय में कैसे हल कर सकते हैं आपको एकदम डिटेल में बताते रहते हैं ना, तो एक भी वीडियो आप स्किप मत किया कीजिए। अब देखिए यहाँ पे दो संख्याओं का योगफल चौबीस, उनमें एक संख्या दूसरी संख्या की दुगुनी है, संख्या संख्या क्रमशः होगी। देखिए इसको ट्रिक से बताते हैं तो बहुत सिंपल तरीका से ट्रिक लगेगा और आप मौखिक इस प्रश्न का हल कर सकते हैं जब बहुविकल्पी प्रश्न रहेगा इस प्रकार से। अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा कि दो संख्याओं का योगफल कितना आना चाहिए चौबीस। तो देखिए यहाँ दो संख्या इस प्रकार से दिया है, पहले इसको जोड़ के देख लीजिए किसका मान चौबीस हो रहा है। यहाँ देखिए सोलह में आठ जोड़ेंगे तो चौबीस हो जाएगा, तो ये ऑप्शन हो सकता है भी, मतलब आगे भी जोड़ के देख लीजिए। बारह छः कितना हो जाएगा अट्ठारह, तो ये ऑप्शन इसी तरह कट गया। फिर यहाँ पे अट्ठारह में नौ जोड़ के देख लीजिए तो कितना हो जाएगा सत्ताईस हो जाएगा, ये भी ऑप्शन नहीं होगा। चौदह में सात जोड़ के देख लीजिए, चौदह में सात जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा इक्कीस हो जाएगा, ये भी ऑप्शन नहीं है। तो देखिए आपको चार आधे कितना चौबीस, तो देखिए सोलह और आठ जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा चौबीस होगा ना, तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। तो देखिए आप बिना इसको हल किए भी मौखिक आप लगा सकते थे।
ठीक है, चौबीस आ गया। उनमें से एक संख्या दूसरी की क्या है, दुगुनी है। तो यहाँ देखिए एक संख्या सोलह है, दूसरा आठ है, तो देखिए आठ का दुगुना करेंगे सोलह हो जाएगा ना, तो ये पूरा नियम को फॉलो कर रहा है, तो इसका मतलब इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। यदि आपको बोर्ड के एग्जाम में इसको लॉन्ग विधि से लगाना रहेगा तो देखिए कैसे लगा सकते हैं। अब देखिए जब इस प्रकार का सवाल आपको बोर्ड के एग्जाम में पूछता है तो कैसे लगाएंगे, तो इसमें दिया है कि उनमें से एक संख्या दूसरी की दुगुनी है, तो मान लीजिए माना, एकदम देखिए सिंपल तरीका से दोनों विधि माना, इसमें क्या कर देंगे, दूसरी संख्या मान लेंगे, दूसरी संख्या यक्स, दूसरी संख्या यक्स होगा तो पहली संख्या क्या हो जाएगा, पहली संख्या या एक संख्या है ना, पहली संख्या कितना हो जाएगा। तो यहाँ पे ध्यान दीजिए जो एक संख्या है ये वाला, दूसरी की क्या है दुगुना, यानी दूसरी यक्स है तो इसका दुगुना है यानी दो यक्स, ठीक है। इसमें कह रहा है कि ये जो पहली संख्या दूसरी संख्या मिल रहा है इसका योगफल कितना दिया है चौबीस, तो इसको देखिए यक्स प्लस दो यक्स, इन दोनों के योग किसके बराबर है चौबीस के, तो यक्स या दो यक्स कितना हो जाएगा तीन यक्स और बराबर कितना हो जाएगा चौबीस, यक्स बराबर कितना हो जाएगा चौबीस और पाँच तीन, तीन आठ चौबीस, तो यक्स का मान कितना हुआ आठ हो गया, ठीक है। अब यक्स का मान आठ हो गया, तो देखिए यहाँ यक्स बराबर आपको मिला आठ। अब यहाँ पे दूसरी संख्या पूछ रहे थे, दूसरी संख्या क्या है, पहली पहली संख्या कितना है तो दूसरी संख्या के दुगुना है, तो दो गुणे यक्स के जगह पर आठ करेंगे, आठ गुना के सोलह, तो देखिए आठ आया और सोलह आया। इस प्रकार से आप लगा सकते थे। आपको दोनों विधि बताएं, जो विधि आपको अच्छा लगे उस विधि से आप बोर्ड के एग्जाम में सवालों को हल कर सकते हैं। तो देखिए इसका सही जवाब ए वाला हो गया, दोनों सवाल आपको बता दिए हैं। अगला देखिए नौवां नंबर का, दो समरूप त्रिभुजों के क्षेत्रफलों का अनुपात दिया है इक्यासी अनुपात एक सौ इक्कीस, तो उनकी भुजाओं का अनुपात पूछ रहा है। देखिए इस सवाल को आप कैसे लगा सकते हैं, यहाँ पे ध्यान दीजिए कि जब दो त्रिभुज समरूप रहता है तो उसमें आपका क्या होता है, देखिए यहाँ पे देखिए जब दो त्रिभुज समरूप रहता है तो उसमें क्षेत्रफलों का अनुपात देखिए A one upon A two क्षेत्रफलों का अनुपात हुआ। वहाँ क्या होता है कि पहली भुजा जो होता है यानी पहली भुजा अपान, यानी कि पहले त्रिभुज की पहली भुजा दूसरे त्रिभुज की पहली भुजा ले लीजिए, यहाँ यहाँ दूसरा त्रिभुज है, चलिए दूसरी भुजा ले लेते हैं ना, दूसरी भुजा। ये क्या होता है कि इसका वर्ग होता है, जब क्षेत्रफल होता है ना तो दोनों त्रिभुजों का जो अनुपात होगा उनके भुजाओं का क्या होता है, वर्ग होता है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे क्षेत्रफल का अनुपात इक्यासी दिया है, यानी कि इक्यासी अनुपात एक सौ इक्कीस, देखिए इक्यासी अनुपात में लिखेंगे तो एक सौ इक्कीस हो जाएगा। यहाँ पे देखिए पहली भुजा को हम फर्स्ट ले लेते हैं सिंबल के तौर पे समझाने के लिए, और दूसरी को सेकंड ले लेते हैं, और यहाँ पे स्क्वायर है स्क्वायर। देखिए स्क्वायर हटाने का क्या तरीका है कि दोनों पक्षों को वर्गमूल निकालेंगे, दोनों पक्षों को वर्गमूल निकाल लीजिए। इक्यासी को वर्गमूल नौ और एक सौ इक्कीस का ग्यारह होता है, यानी पहली भुजा अपन सेकंड भुजा हो जाएगा। अनुपात में लिखना है तो अनुपात में आप सभी को पता है कि नौ अनुपात ग्यारह लिखा जाता है, यानी पहली भुजा अनुपात सेकंड वाले भुजा का अनुपात होगा कितना होगा नौ अनुपात ग्यारह। तो बोर्ड के एग्जाम में नौ अनुपात ग्यारह देखिए। अब देखिए ऑप्शन को लगाते समय ध्यान दीजिएगा, ग्यारह अनुपात नौ भी दिया है, नौ अनुपात ग्यारह। तो यहाँ ध्यान दीजिए कितना आया आपका, नौ अनुपात ग्यारह आया, तो नौ अनुपात ग्यारह लगाइएगा, ये वाला सवाल आपका सही हो जाएगा। अब देखिए बोर्ड के एग्जाम में इन सवालों को ये जो ट्रिक्स लगाना रहता है तो क्या करना रहता है, बस आपको फार्मूला पता होना चाहिए कि भुजाओं का जो अनुपात पूछता है तो जो क्षेत्रफल का अनुपात देता है उसका वर्गमूल निकालना होता है, ये चीज़ पता होना चाहिए। तो इक्यासी का वर्गमूल नौ निकाले तो अनुपात है तो अनुपात निकालते एक सौ इक्कीस का वर्गमूल ग्यारह हो जाता है। बस ये डायरेक्ट अब मौखिक भी इस सवाल को हल कर सकते थे यदि आपको ये फार्मूला जो समझाएं पहले से पता रहता तो। ठीक है, समझ में आ गया होगा। अगला देखिए दसवां नंबर का, ये भी बहुत ज़्यादा सिंपल है। देखिए क्या है कि ए भुजा वाले समबाहु त्रिभुज के शीर्ष के आधार पर लंब डाला गया है, लंब की लंबाई ज्ञात कीजिए। ये देखिए इसलिए सिंपल है कि ये फार्मूला होता है, इसे आप याद रखेंगे तो आपको पूरा सवाल हल करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा। देखिए यहाँ पे आपको क्या होता है कि जैसे एक समबाहु त्रिभुज दिया इस तरह, आपको समझा देते हैं, आप लगा लीजिएगा। देखिए यहाँ पे मान लीजिए समबाहु त्रिभुज है, इसकी समबाहु त्रिभुज की प्रत्येक भुजा क्या होता है बराबर, यानी ए ए ए हो जाएगा। यहाँ कह रहा है कि समबाहु त्रिभुज के शीर्ष से आधार पर लंब डाला गया, यानी यहाँ से इस पर लंब डाल दिया गया। अब ये कह रहा है कि इस लंब की ऊंचाई ज्ञात कीजिए, तो यह ऊंचाई को एच मान लेते हैं। अब देखिए समझा, जब लंब डालेंगे तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, नब्बे अंश हो जाएगा, और लंब डाला जाता है तो ये भुजा को दो बराबर भाग में बांट देता है। यहाँ से लेके देखिए यहाँ से लेके यहाँ तक पूरा ए है, तो इसका ये भुजा कितना हो जाएगा, आधा हो जाएगा, तो ये भुजा आपका आधा हो जाएगा, ए बटा के दो दो हो जाएगा। इसको पाइथागोरस प्रमेय से निकाल सकते हैं, लेकिन आप डायरेक्ट अब बता दे रहे हैं आपको समबाहु त्रिभुज में लंब डाला जाता है, उसकी ऊंचाई या लंबाई पूछता है तो हमेशा कड़ी में तीन बटा के दो होता है, तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। लेकिन इस सवाल को देखिए आपको लगा के बता देते हैं, ठीक है, ये तो डायरेक्ट याद रखिएगा, या यहाँ से देखिए आपको बता देते हैं। देखिए पाइथागोरस प्रमेय लगाएंगे तो देखिए ये कर्ण है, कर्ण का स्क्वायर करेंगे मतलब ए का स्क्वायर करेंगे बराबर, इसके बाद क्या करते हैं आधार के स्क्वायर, आधार कितना ए बटा के दो का स्क्वायर हो जाएगा, और माइनस लंब है, लंब मतलब ऊंचाई, ऊंचाई कितना दिया एच, एच के स्क्वायर होगा। देखिए पाइथागोरस प्रमेय लगाते हैं तो प्लस होता है, ठीक है, इस चीज़ को ध्यान दीजिएगा, ठीक है। देखिए ए स्क्वायर बराबर, देखिए इसका स्क्वायर करेंगे तो ए स्क्वायर दो का स्क्वायर दो दूना के चार और प्लस एच स्क्वायर हो जाएगा। देखिए ए स्क्वायर पक्षांतर करेंगे तो माइनस ए स्क्वायर अपान चार हो जाएगा, एच स्क्वायर हो जाएगा बराबर एच स्क्वायर। ये देखिए चार के एम चार मतलब चार A square minus A square अपान चार बराबर एच स्क्वायर। अब घटा लीजिए तो कितना हो जाएगा, तीन ए स्क्वायर बटा के चार हो जाएगा एच स्क्वायर। अभी समझाएं कि स्क्वायर हटाने के लिए क्या करते हैं, दोनों पक्षों को वर्गमूल लेते हैं तो वर्गमूल ले लीजिए, वर्गमूल ले लीजिए। देखिए ये तीन का वर्गमूल तो निकलेगा नहीं, तो एक करड़ी में तीन हो जाएगा, ए का स्क्वायर का निकाल देंगे तो ए हो जाएगा अपान चार का वर्गमूल दो होता है, ये एच का स्क्वायर है तो एच बाहर हो जाएगा, यानी देखिए आया कि नहीं, करड़ी में तीन बटा के दो ए आया, तो देखिए आप करड़ी तीन बटा के दो ए। तो इसको आपको बता दे रहे हैं कि जब समबाहु त्रिभुज देगा और लंब डालेगा उसकी लंबाई या ऊंचाई पूछता है तो डायरेक्ट याद रखिए कड़ी में तीन बटा के दो ए मात्रक होता है, तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। समझ में आ रहा होगा सभी सवाल। किसी भी सवाल पे यदि आपको डाउट होता है किसी प्रकार का तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, आपका उसका आंसर जरूर देंगे। ग्यारह नंबर का देखिए, एक बटा दो सेंटीमीटर व्यास वाले किसी ठोस अर्धगोले का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करना है। देखिए इसका, अब इस सवाल को कैसे लगाएंगे, पहले नंबर तो देखिए यहाँ पे व्यास दिया है, तो पहले नंबर तो आप त्रिज्या ज्ञात करेंगे। त्रिज्या, त्रिज्या को आर से दिखाते हैं। अब यहाँ पे देखिए आपको पता होगा कि जो त्रिज्या होता है व्यास का क्या होता है, आधा होता है। व्यास कितना दिया, एक बटा के दो दिया, इसका आधा करेंगे दो। देखिए क्या होता है कि ये दो यहाँ पे चला आता है, तो एक बटा के कितना हो जाएगा, तो दो गुणे दो हो जाएगा, कुल मिला के एक बटा के चार हो जाएगा। बस यही ध्यान देना था। तो त्रिज्या आया एक बटा के चार। यहाँ पे संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल अर्धगोले का पूछा है, तो अर्धगोले देखिए, अर्ध गोले का संपूर्ण पृष्ठ, संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल याद रखिएगा इस फार्मूला को, पृष्ठीय क्षेत्रफल, यह फार्मूला याद रहेगा तभी इस सवाल को लगा सकते हैं। क्या होता है, तीन पाई आर स्क्वायर होता है। इसका क्या होता है संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल, तीन पाई आर स्क्वायर. देखिए तीन गुणे पाई, देखिए आंसर जो दिया है सिर्फ पाई के रूप में दिया है, तो पाई का मान यहाँ पे बाईस बटा के सात मत रखिएगा। देखिए आर का मान कितना है, एक बटा के चार, देखिए एक बटा के चार का स्क्वायर है तो स्क्वायर कर लीजिए। देखिए तीन, ये पाई है, तीन का पाई में गुणा करेंगे तीन पाई होगा, गुणे एक का स्क्वायर करेंगे एक और चार का स्क्वायर चार चौको सोलह। अब तीन पाई के एक में गुणा करेंगे तीन पाई अपन सोलह है तो सोलह हो जाएगा। तो कितना आंसर आया, तीन पाई अपन सोलह। चलिए ऑप्शन में देखते हैं तीन पाई अपन सोलह दिया है कि नहीं। देखिए जब ऑप्शन में ध्यान से देखें तीन बटा के सोलह पाई दिया है तो इसका सही जवाब क्या होगा, बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। तो इस प्रकार से इस सवाल को आपको लगाना था, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए आपका बारह नंबर का सवाल क्या है कि छः सेंटीमीटर त्रिज्या वाले वृत्त का एक चाप केंद्र पर कितने अंश का कोण बना रहा है, साठ अंश का। त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल पूछ रहा है। तो देखिए जब त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल पूछता है तो उसका फार्मूला क्या होता है, देखिए त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल बराबर फार्मूला होता है थीटा बटा के तीन सौ साठ अंश गुणे पाई आर स्क्वायर, ये फार्मूला होता है। अब देखिए थीटा का मतलब क्या होता है कि जो कोण देता है थीटा का मान होता है, थीटा का मान दिया है साठ अपान तीन सौ साठ गुणे पाई गुणे, इसलिए देखिए पाई का मान नहीं रखना आपको, इसलिए जो आंसर आया पाई के मान में आपको बताना है। अब यहाँ आर का मान देखिए, यहाँ त्रिज्या दिया है कितना, तो त्रिज्या दिया है छः, तो आर की जगह आप कितना रखेंगे, छः का स्क्वायर कर लीजिए। अब देखिए देखिए जीरो से जीरो कटेगा, छः एकम छः, छः छः के छत्तीस, यानी कुल मिला के आया आपका एक बटा के छः गुणे पाई, यहाँ छः के स्क्वायर करेंगे छः छत्तीस होगा, छः छः के छत्तीस, देखिए छः एकम छः, छः छः के छत्तीस, छः का पाई में करेंगे कितना होगा छः पाई। अब चलिए ऑप्शन में देखिए छः पाई कहीं पे दिया है तो ऑप्शन में देखेंगे तो ये सी वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा छः पाई। तो देखिए कितना सिंपल सा सवाल था। इसी प्रकार से बोर्ड के एग्जाम में सवाल देता है दोस्तों, ठीक है।
अगला देखिए तेरह नंबर का कि एक समकोण त्रिभुज का यहाँ पे देखिए कर्ण है और आधार है सात दशमलव पाँच सेंटीमीटर और चार दशमलव पाँच सेंटीमीटर, तो लंब की भुजा ज्ञात करना है आपको। देखिए इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे, यहाँ पे देखिए कर्ण दिया है तो आप जब कर्ण दे दिए, आधार दे दिया और लंब पूछ रहा है तो आप सभी को पता है कि पाइथागोरस प्रमेय लगाया जाता है सवाल में, तो आप सभी को पाइथागोरस प्रमेय पता होगा। चलिए ठीक है, लिख के बताते हैं आप सभी को। देखिए पाइथागोरस प्रमेय का फार्मूला होता है, आप सभी को पता होगा, कर्ण का स्क्वायर बराबर आधार का स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर, ये फार्मूला होता है लंब का स्क्वायर। अब कर्ण देखिए यहाँ पे जो पहला मान दिया वो कर्ण का मान सात दशमलव पाँच है, तो यहाँ सात दशमलव पाँच का स्क्वायर रखेंगे अपान आधार देखिए कितना दिया, आधार दिया चार दशमलव पाँच, यहाँ चार दशमलव पाँच का स्क्वायर करेंगे और प्लस लंब का स्क्वायर, लंब का मान पूछ रहा है तो यहाँ लंब का स्क्वायर रहने दीजिए, लंब का स्क्वायर। अब देखिए सात दशमलव पाँच का गुणा करेंगे, यानी सात दशमलव पाँच पे स्क्वायर का मतलब सात दशमलव पाँच गुणे सात दशमलव पाँच, दो बार यदि गुणा करते हैं तो गुणा करने के बाद स्क्वायर इसका होता है छप्पन पच्चीस। तो देखिए दो अंक पे दशमलव है तो ये इतना है, मतलब गुणा करके देख लीजिएगा इतना होगा। यहाँ देखिए चार दशमलव पाँच है, इसका गुणा करेंगे तो ये आएगा बीस पच्चीस, ठीक है, इसका गुणा कर लीजिएगा, ठीक है, प्लस लंब का स्क्वायर। अब पक्षांतर कर लीजिए तो देखिए छप्पन दशमलव दो पाँच, इसको इधर पक्षांतर चिन्ह बदल जाएगा, माइनस होगा बीस दशमलव दो पाँच बराबर लंब का स्क्वायर हो जाएगा। ये क्या होगा, लंब का स्क्वायर। अब घटाइए, देखिए पाँच में से पाँच गया जीरो, दो में से दो गया जीरो, दशमलव अपने स्थान पे, छः में से जीरो घटाएंगे छः, पाँच में से दो घटाएंगे तीन हो जाएगा, यानी लंब का स्क्वायर हो जाएगा। क्या होगा, लंब का स्क्वायर। देखिए दशमलव के बाद जीरो कोई मतलब नहीं होता, इसका मतलब हुआ छत्तीस बराबर कितना आया आपका, लंब का स्क्वायर हो गया। अब देखिए यहाँ से स्क्वायर हटाने के लिए आप सभी को बार बार बताते हैं कि दोनों पक्षों को वर्गमूल ले लीजिएगा, छत्तीस का वर्गमूल छः होगा, लंब हो जाएगा। तो लंब का मान कितना है छः, और सेंटीमीटर में है तो छः सेंटीमीटर हो जाएगा। चलिए आंसर को देखते हैं कि कहीं ऑप्शन में छः दिया है कि नहीं। तो ऑप्शन को ध्यान से देखेंगे तो देखिए ये बी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका, सही हो जाएगा, ठीक है, समझ में आ गया होगा। अब देखिए चौदह नंबर का सवाल कि समबाहु त्रिभुज एबीसी में भुजा ए बी की माध्यिका सी डी है, तो सी डी का मान, सी डी स्क्वायर का मान आपको यहाँ पे बताना है कि सी डी स्क्वायर का मान यहाँ पे क्या होगा, और जो कि बहुत ज़्यादा सिंपल है लेकिन फिर भी समझाते हैं आपको। देखिए पहले समबाहु त्रिभुज बना लेते हैं। ये है आपका समबाहु त्रिभुज, छोटा सा समबाहु त्रिभुज बना लीजिए समझने के लिए, और इसका नाम दे दीजिए। भुजा ए बी की माध्यिका क्या है, सी डी है, यहाँ पे नाम दे दीजिए आप ए बी सी, ठीक है। यहाँ सी डी है तो सी डी से क्या करिए, इस पर लंब डाल दीजिए, इस पर क्या करेंगे आप, लंब डाल देंगे सिर्फ, तो यहाँ पर डी दे दीजिए, ये हो गया आपका सी डी। अब यहाँ पे सी डी स्क्वायर, इसका स्क्वायर पूछ रहा है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे एक चीज़ ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे क्या दिया है, समबाहु त्रिभुज। देखिए अभी आप सभी को समझाए हैं देखिए फ्रेंड्स, अभी आपको समझाया कि जब एच यहाँ पे यानी सी डी माध्यिका सी डी स्क्वायर पूछ रहा है तो एच का मान निकाल के अभी पहले वाला सवाल में बताया ना क्या होता है फार्मूला, ऊंचाई एच बराबर देखिए आपको ऊंचाई वाला फार्मूला होता है करड़ी में तीन बटा के दो, और यहाँ पे क्या आया था, ए आया था। क्या आया था आपका, अभी फार्मूला पहले वाला सवाल लगाया ना इसके पहले, तो वही एकदम सवाल सेम टू सेम है। एच के जगह क्या है, देखिए सी डी है, ठीक, यहाँ पे कड़ी में तीन बटा के दो है और गुणे एक जगह पे मतलब भुजा क्या है, देखिए ए है, ये पूरा ए बताए थे अभी समझाए थे, ये पूरा ए भुजा। तो देखिए ए के जगह पे क्या लिख सकते हैं, पूरा भुजा ए बी, इसलिए कि देखिए आपका जो आंसर दिया है ए बी के रूप में दिया है ना, तो भुजा आप कितना लिखेंगे, एक ए के जगह पे पूरा ए बी लिखेंगे, भुजा ना यहाँ पे ए बी रख लीजिए, ठीक हो गया। अब देखिए यहाँ स्क्वायर किसके रूप में पूछ रहा है, सी डी के स्क्वायर, तो दोनों पक्षों को वर्क कर लीजिए, तो दोनों पक्ष देखिए इसका वर्क करेंगे, इधर इसका वर्क कर लीजिए, सी डी स्क्वायर कर तीन का करेंगे तो तीन हो जाएगा, और दो का स्क्वायर करेंगे तो कितना, दो दूना का चार हो जाएगा, ए बी का करेंगे तो ए बी स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ सी डी का स्क्वायर कितना आया है, तीन बटा के चार ए बी के स्क्वायर, तो यहाँ पे देखिए तीन बटा के चार ए बी के स्क्वायर कहाँ पे दिया है, तो देखिए ये वाला सही हो जाएगा। देखिए कितना सिंपल से लगा है, इसके पहले फार्मूला बताया तो कहे भी थे कि इसको याद रखिएगा, जब ऊंचाई पूछे या लंब पूछे या माध्यिका पूछे तो इस प्रकार से जब भी सवाल पूछेगा तो इस प्रकार से आपको हमेशा लगाना है, ठीक है। ये फार्मूला आपको याद रहेगा तो कोई भी सवाल पूछेगा तो आप कम समय में लगा सकते हैं, ठीक है। या अलग से आप जो तरीका बताएं उस तरीका से भी आप पाइथागोरस प्रमेय निकाल के लगा सकते हैं। दोनों विधि किसी भी तरह से लगाएंगे, बस ये क्या है कि पाइथागोरस प्रमेय लगाएंगे थोड़ा स्टेप बढ़ जाएगा, और इस तरह यदि फार्मूला डायरेक्ट पता है तो आप कम से कम समय में लगा लेंगे, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए अगला नंबर का आपका सवाल क्या है, देखिए पंद्रह नंबर का, ठीक है। यहाँ पे दिया है बारह व्यक्तियों के भार का समांतर माध्य दिया है पैंतालीस दशमलव छः की गिरा, उनके भारों का योगफल पूछ रहा है कि भारों का योगफल क्या होगा। अब देखिए इस प्रकार के सवाल को आप कैसे लगाना है। देखिए समांतर माध्य बराबर आप सभी को पता होगा, और नहीं पता है तो यहाँ पे देख लीजिए समांतर माध्य बराबर फार्मूला क्या होता है। समांतर माध्य बराबर होता है कि कुल पदों का योग, तो यहाँ पे देखिए भार दिया है ना, तो यानी भार, भारों का योग, योग कहिएगा या योगफल कहिएगा, या संख्या दे दिया रहता है तो लिखते हैं कुल पदों का योग बटा के पदों की संख्या, पदों की संख्या, पदों की संख्या हो गया। अब यहाँ पे देखिए कि यहाँ पे समांतर माध्य दिया है पैंतालीस दशमलव छः, तो यहाँ पे समांतर माध्य लिखेंगे पैंतालीस दशमलव छः बटा के भारों का योग, योग है ना, तो चलिए सिर्फ हम समझने के लिए यहाँ पे लिख देते हैं योग, योग मतलब भारों का योग समझिएगा आप लोग। पदों की संख्या देखिए बारह व्यक्ति है ना, बारह व्यक्ति मतलब पूरा टोटल व्यक्ति कितनी संख्या उनका बारह, तो यहाँ पे बारह रख लीजिएगा। अब यहाँ पे योग ज्ञात करना, धीरे गुणा कर लीजिए, यानी कि यहाँ पे आया पैंतालीस दशमलव छः गुणे बारह और बराबर यहाँ पे हुआ योग। अब गुणा कर लीजिए, देखिए यहाँ पे जब गुणा करेंगे तो आपका गुणा करने के बाद कितना होगा, देखिए बारह छक बहत्तर, देखिए बारह छक बहत्तर होगा, सात हासिल, बारह पच्चे साठ और सड़सठ हो जाएगा, छः हासिल, और बारह चौको अड़तालीस, अड़तालीस छक कितना हो जाएगा, चौवन हो जाएगा। अब देखिए एक अंक पे दशमलव होते हैं, एक अंक पे दशमलव लगा लीजिए। अब पाँच सौ सैंतालीस दशमलव दो की ग्रह देखिए कहाँ पे दिया है, तो पाँच सौ सैंतालीस, देखिए पाँच सौ कहाँ पे दिया है, पाँच सौ सैंतालीस दशमलव दो की ग्रह। तो इसका सही जवाब क्या होगा, सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि उनके भारों का योगफल कितना होगा, पाँच सौ सैंतालीस दशमलव दो की गिरा होगा। समझ में आ रहा होगा ना कैसे लगा रहे हैं, तो इसी प्रकार से आप लगाइएगा। अब देखिए आपके सामने अगला नंबर का सवाल है सोलह नंबर का देखिए, और ये तो और ज़्यादा सिंपल है। तीन चार छः और यक्स का समांतर माध्य पाँच है, तो यक्स का मान ज्ञात कीजिए। ठीक है, अब देखिए इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे। देखिए अभी आप सभी को बताएं कि समांतर माध्य बराबर क्या होता है, फिर से लिख दे रहा है फार्मूला एक बार। समांतर माध्य बराबर, देखिए जितने बार फार्मूला लिखेंगे उतने बढ़िया से याद रहता है। देखिए समांतर माध्य बराबर होता है कि पदों का योग का योग और बटा के पदों की संख्या, पदों की संख्या, इस प्रकार से फार्मूला लिख लीजिएगा। देखिए समांतर माध्य कितना दिया है, पाँच ना, तो जहाँ समांतर माध्य लिखा है वहाँ पाँच लिख लीजिए। पदों का योग मतलब क्या होता है कि जैसे देखिए यहाँ पे तीन, देखिए तीन दिया है, चार दिया है, छः दिया है, यक्स दिया है, इसका योग कर लीजिए। देखिए तीन प्लस चार प्लस छः प्लस एक्स अपान कुल पद कितना है गिनिए, एक दो तीन चार, कितने टोटल है, चार गुना, तो यहाँ पे बटा के चार ले लीजिए। अब इसी को हल करना है। अब इसका देखिए चार को गुणा तिर्यक करेंगे तो चार गुणे पाँच, पाँच गुणे चार कर लीजिए और इसको जोड़ लीजिए। देखिए छः चार दस तीन तेरह और प्लस यक्स, देखिए पाँच चौको बीस होगा, तेरह को इधर पक्षांतर कर लीजिए, तेरह बराबर यक्स हो जाएगा। बीस में से तेरह घटाएंगे सात, यक्स का मान कितना आया, सात आया। देखिए कितना सिंपल है। अब ऑप्शन में देख लीजिए, सी वाला ऑप्शन सही हो गया। इसमें क्या करना था, कुछ नहीं करना था। अब चलिए अगले नंबर के सवाल को हल करते हैं। देखिए अगला नंबर का सवाल कैसे हल करेंगे। यहाँ द्विघात समीकरण यक्स माइनस एक बटा यक्स बराबर एक का विविक्तिकर होगा। यहाँ पे इसका विविक्तिकर बताना है कि यक्स माइनस एक बटा के यक्स बराबर एक का विविक्तिकर क्या हो सकता है। ठीक है, देखिए यहाँ पे द्विघात समीकरण x minus one upon x बराबर एक का विविक्तिकर करना तो देखिए कैसे, पहले इसको द्विघात के रूप में बदलते हैं। देखिए x minus one upon x बराबर कितना एक। अब देखिए इसको द्विघात के रूप में बदलेंगे कैसे, तो देखिए तिर्यक गुणे यक्स का यक्स में करेंगे क्या हो जाएगा, यक्स स्क्वायर हो जाएगा माइनस एक बटा के कितना हो जाएगा, यक्स बराबर एक हो जाएगा। आप क्या करते हैं फिर तिर्यक गुणा कर लेते हैं, यक्स स्क्वायर माइनस एक और यक्स का एक में इधर तिर्यक गुणा करेंगे तो यक्स हो जाएगा। अब इसको पक्षांतर कर लेते हैं, यहाँ पे देखिए यक्स स्क्वायर इसको इधर लाएंगे तो माइनस यक्स हो जाएगा, माइनस एक बराबर जीरो रख लीजिए। ठीक है, अब यहाँ पे देखिए ये मान हो गया। अब यहाँ पे विविक्तिकर कहता है आपसे कि विविक्तिकर कैसे ज्ञात करते हैं, विविक्त कर विविक्तिकर बराबर फार्मूला होता है B square minus four A C. ये कई बार सवाल आपको करा चुके हैं। अब देखिए यहाँ बी और ए सी मान कितना रखते हैं, देखिए ये क्या करते हैं, A x square plus B x plus C equal to zero से तुलना कराएंगे। यक्स स्क्वायर के बगल में देखिए यहाँ पे कुछ नहीं तो ए, एक, ए का मान कितना हो जाएगा एक, जब कुछ नहीं रहता तो इसके बगल में एक रहता है। और बी के बगल में कितना है तो बी का मान हो जाएगा माइनस एक और सी का मान आपका माइनस एक। अब इसका मान बस यहाँ पर रख लीजिए। देखिए बी का मान कितना है माइनस एक, माइनस एक का स्क्वायर कर लीजिए, चार गुणे ए का मान कितना है एक और सी का मान कितना है माइनस एक, तो माइनस एक कर लीजिए। देखिए माइनस एक का स्क्वायर करेंगे एक, ये देखिए चार के चार होगा, लेकिन माइनस और माइनस का गुणा करेंगे प्लस हो जाएगा, तो चार एक कितना हो जाएगा पाँच, चार एक पाँच। तो इस प्रकार से आपको हल करना रहता है। जब भी वियुक्त कर पूछेगा तो जैसे बताएं उस प्रकार से आप हल कीजिएगा। इसका सही जवाब क्या होगा, डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, समझ में आ गया होगा। अगला देखिए अट्ठारह नंबर का सवाल आपका क्या है, इसको कैसे लगाएंगे, बस ध्यान देते रहिए। ठीक है, किसी आयताकार खेत का क्षेत्रफल तीस मीटर स्क्वायर है, यदि उसकी लंबाई उसकी चौड़ाई से एक मीटर अधिक है तो उन्हें ज्ञात कीजिए। ज्ञात करने के लिए द्विघात समीकरण बनाना है। अब यहाँ पे देखिए द्विघात समीकरण बनाना है तो कैसे द्विघात समीकरण बनाएंगे। देखिए यहाँ पे जब भी लंबाई चौड़ाई देगा ना फ्रेंड्स, तो आप क्या कीजिएगा, हमेशा चौड़ाई जो कम होता है उसी को मानिएगा। तो यहाँ पे चौड़ाई को मान लीजिएगा, माना चौड़ाई, चौड़ाई, चौड़ाई बराबर क्या मानेंगे आप, यक्स मान लीजिए। तो लंबाई क्या हो जाएगा, लंबाई बराबर, देखिए जो लंबाई है वो चौड़ाई से कितना एक अधिक है, तो यहाँ पे लंबाई क्या हो जाएगा, चौड़ाई से एक अधिक तो यक्स प्लस वन हो जाएगा। अब यहाँ पे कर रहा है कि यहाँ पे दिया है कि आयताकार खेत का क्षेत्रफल दिया है तीस मीटर स्क्वायर। देखिए आयताकार, आयताकार खेत का क्षेत्रफल, देखिए क्षेत्रफल बराबर फार्मूला होता है लंबाई गुणे चौड़ाई, यह फार्मूला होता है। ठीक है, बस फार्मूला पता होना चाहिए, यह फार्मूला होता है। आयताकार खेत का क्षेत्रफल कितना दिया है, तीस दिया है, तो तीस रख लीजिए और बराबर लंबाई है यक्स प्लस एक गुणे चौड़ाई कितना है, चौड़ाई यक्स, तो यक्स कर लीजिए। देखिए यहाँ पे तीस हो जाएगा, यक्स के यक्स में गुणा करेंगे यक्स स्क्वायर और प्लस यक्स का एक में करेंगे यक्स हो जाएगा। अब क्या करते हैं कि इस तीस को इधर पक्षांतर कर लेते हैं, तो चलिए इसको लिख लेते हैं। देखिए जब तीस को इधर पक्षांतर करेंगे तो यहाँ बचेगा जीरो, यहाँ हो जाएगा यक्स स्क्वायर प्लस यक्स, तीस इधर आएगा तो माइनस तीस हो जाएगा। ठीक है, तो इसको सही रूप में थोड़ा सा लिख दीजिए। देखिए x square plus x minus तीस बराबर क्या है, जीरो। अब चलिए ऑप्शन में देखते हैं कि कहाँ पे दिया है। वैसे इसलिए कि आपको द्विघात समीकरण ही बनाना था, इस समीकरण का हल नहीं करना, द्विघात बनाना है। तो ऑप्शन में ध्यान दीजिए कि x square plus x minus तीस दिया है।
देखिए माइनस तीस खोजिए, देखिए यही भी मिल गया आपका, तो सी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, x square plus x minus तीस। देखिए ये वाला ऑप्शन इसलिए नहीं होगा कि यहाँ प्लस दिया तो ये ऑप्शन तो हो नहीं सकता है, या माइनस यक्स दिया तो ये भी नहीं होगा, इसमें दोनों माइनस दे दिया तो ये भी नहीं होगा। तो समझ में आ गया ना कितना होगा, x square plus x minus तीस, ठीक है, समझ में आ गया होगा आप सभी को। अगला देखिए, अगला सवाल देखिए यहाँ पे क्या उन्नीस नंबर का कि किसी बारंबारता बंटन के लिए यहाँ पे माध्य और माध्यक क्रमशः सोलह दशमलव एक, छब्बीस दशमलव एक और पच्चीस दशमलव आठ है, बंटन के लिए बहुलक ज्ञात कीजिए। अब देखिए बहुलक ज्ञात करना है तो यहाँ पे बस एक फार्मूला याद होना चाहिए जो बताने जा रहे हैं आप सभी को। देखिए यहाँ पे क्या होता है, बहुलक, बहुलक बराबर तीन गुणे माध्यक, तीन गुणे क्या होता है माध्यक माइनस दो गुणे माध्य। बस ये फार्मूला आपको याद होना चाहिए, आप आसानी से लगा सकते हैं, ठीक है। अभी हम मान रख लीजिए तीन गुणे माध्य, देखिए माध्यक कितना दिया है तो माध्यक देखिए, देखिए पहले ये माध्य दिया है छब्बीस दशमलव ये और माध्यक दिया है ये वाला, बस मान रखते समय गलती मत कीजिएगा। यहाँ माध्यक दिया है पच्चीस दशमलव आठ माइनस दो गुणे माध्य कितना दिया है, माध्य दिया है छब्बीस दशमलव एक। अब इसी को हल कर लीजिए, देखिए तीन का गुणा करना है, तीन आठ चौबीस, तीन पाँच पंद्रह दो सत्रह, तीन दूना छः एक सात, एक अंक पे दशमलव, एक अंक पे दशमलव लगा लीजिए, माइनस देखिए दो एक एक दो, दो छः का बारह, दो दूना चार एक पाँच, एक अंक पे दशमलव, एक अंक पे दशमलव। अब जोड़ लीजिए, जोड़ना नहीं घटाना है, तो चार में से दो गया दो, सात में से दो गया पाँच और सात में से पाँच गया दो, और एक अंक पे दशमलव था, एक अंक पे दशमलव लग जाएगा, कितना हुआ पच्चीस दशमलव दो हुआ। अब ऑप्शन में देखिए पच्चीस दशमलव दो कहीं पे दिया है तो पच्चीस दशमलव दो यहाँ पे दिया है, तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए आपके सामने जो बीसवां नंबर का सवाल है कि केंद्रीय प्रवृत्ति के माप है, यहाँ केंद्रीय प्रवृत्ति के माप क्या होता है, तो बस इसे याद रखिएगा, केंद्रीय प्रवृत्ति के माप बहुलक होता है, तो इसका सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। केंद्रीय प्रवृत्ति के माप क्या होता है, तो बहुलक होता है, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवालों को आपको बताते हैं। देखिए यहाँ से स्टार्ट होता है आपका खंड ब, ठीक है। इसके पहले बीस बहुविकल्पी प्रश्न था, आप सभी को करा चुके हैं। यहाँ पे देखिए इन प्रश्नों को आप सभी को बता देते हैं, इन प्रश्नों का आप जरूर हल कर लीजिएगा और किसी प्रकार का प्रॉब्लम आए तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा, इसका सोल्यूशन भी आप सभी को प्रोवाइड कर देंगे। तो इक्कीस नंबर का है कि सभी भाग करना है तो आप कह देख लीजिए, इस प्रश्न को हल कर लीजिएगा। और देखिए किस प्रकार से प्रश्न आपके बोर्ड के एग्जाम में आते हैं, उन सभी प्रश्नों को आप जरूर हल करके चले जाइएगा। यदि आपसे किसी प्रकार में प्रश्न में हल करने में प्रॉब्लम होता है तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा, सभी प्रश्नों को देख लीजिए। देखिए बाईसवां नंबर के पांच भागों को हल कीजिए, इसमें पांच भाग है जिससे आपको बहुलक से संबंधित है सवाल, फिर इसके बाद आपका त्रिभुज से संबंधित सवाल है सभी। अब यहाँ पे देख लीजिए समकोण से संबंधित, ये सभी सवाल आप देख लीजिए, ठीक है। एक बार बस सभी सवाल आपको दिखा देते हैं, ठीक है। देखिए यहाँ पे देख सकते हैं कि आपका समीकरण से संबंधित है, दो क्रमांक धन सम संख्या, जितने भी सवाल है देखते रहिए आपके।
देखिए आपका युग्म समीकरण युग्म का हल करने का सवाल छः नंबर का रहता है। इसके बाद आपका देखिए आपका दूरी यात्रा से संबंधित जो सवाल है, दो चर वाले रैखिक समीकरण से आप सवाल को हल कर सकते हैं। इसके अलावा देखिए आपका त्रिकोणमितिक ऊंचाई दूरी से संबंधित सवाल, इन सभी सवालों को आप जरूर हल कर लीजिएगा। एक बार देख लीजिए, आप वीडियो को स्टॉप करके सभी सवालों को आप जरूर हल कर लीजिएगा।